और साथियों अभी आपने देखा है कि अम्दाबाद सीरियल ब्लास्ट में जो लोग सामिल थे ऐसे आतंकियों को फांसी की सजा सुनाई गई है आप मुझे बताईए निर्दोसों को मारने वालों को कानून से सजा मिलनी चाहिए गने मिलनी चाहिए कानून ने कानून का काम करना चाहिए गने करना चाहिए आतंक वादियों को जड़ से उखारना चाहिए गने करना चाहिए देश को बरबाद करने जो आतंकी निकले थे उन्हें अदालत ने पूरी जाच पड़ताल के बाद अनेक वर्षों तक केस चला बहुत बारीकी से जाच पड़ताल हुई और उसके बाद अदालत ने पिछले सप्ता सजा दी है अब मुझे बताईए निर्दोस लोगों को मारने वाले आतंकियों को सजा हुई आपको अच्छा लगा आपको अच्छा लगा सजा होनी चाहिए थिक नहीं होनी चाहिए थि फास ही मिली तो ज़्यादा अच्छा लगा नहीं लगा न्याय पाली काने सजा दी अच्छा लगा नहीं लगा आप सबको अच्छा लगा न गुनेगार को सजा मिली आपको अच्छा लगा ने पूरे देश को अच्छा लगा लेकिन इन गोर परिवार वादियों में से किसी ने भी देश हिस से जुड़े इतने महत्वपूर्ण फैसले का स्वागत तक नहीं किया उनके मुँपे ताले लग गए भाईयो ये क्यों चूप है? नयाई पानिका ने सजा दिये, निरदोसों को मारने वालों को सजा दिये 26 लोगों को मार दिया गया था आपके मुह पर ताला क्यों लग गया भई ये लोग आतंग के सामने आँख पर पट्टी बाथ कर बैठ जाने वाले लोग है ये लोग देशित को दाओं पर रखकर बोट खोचते रहते हैं और इसलिए ये आतंग को कभी खत्म नहीं कर सकते हैं और साथियों आज मैं आपसे एक और बात कहूंगा इन लोगों को राश्ट के सम्मान से जुड़ी हर बात से दिक्कत है आजादी के बाद राश्ट को मजबूती देने का सबसे बड़ा काम अगर किसी ने किया है तो सरदार बल्ल भाई पटेल ने किया है सरदार पटेल के सम्मान में हमने दुनिया की सबसे उची प्रतिमा बनाई है सबसे उची स्टेच अफिनिटी हर देश वासी को एक तांका एक जुड़ता का संदेश देती है देश विदेश से लोग सरदार साप की प्रतिमा को देखने के लिए आते हैं मुझे आद है यहां उत्तर प्रतिमा को नमन करने के लिए गुजराज जाते हैं लेकिन मुझे देखकर बहुत अफसोस होता है कि इन गोर परिवारवादियों के पास सरदार साप को नमन करने का समय नहीं है उनकी जच करने का समय नहीं है उन लोग के पास विदेश गुमने के लिए समय हैं बहुत समय हैं लेकिन सरदार साब से नाम सुनते ही दूर भागते हैं भाईयो बैनो मैं कल यहाँ कोशंबिका ही एक वीडियो देख रहा था यहीं का वीडियो था यह गोर परिवार वादी किस तरह दलीतों का अपमान करते हैं यह उस वीडियो में साब दिखाई देता है इन गोर परिवार वादियों को बगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा तक स्विकार करना गवारा नहीं है यह भगवान बुद्ध का अपमान हैक नहीं है अपमान हैक नहीं है यह दलीतों का अपमान हैक नहीं है यह पिछडों का अपमान हैक नहीं है यह गरीबों का अपमान हैक नहीं है लेकिन उनको भगवान भुद्ध की प्रतिमा लेने का तो मन नहीं करता है लेकिन चांदी का मुक्ड देखा तो भूमें पानी छुड़ गया और चांदी का मुट्ध तो लपक लिया ये लोग गवतम भुद्ध की इस धर्ति पर गरीबों का कभी कल्यान नहीं कर सकते इन लोगों से आप सभी को बहुत सतर्क नहने की जरूत है